So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में बात होंगी ITC की। सो ITC में प्रीवियस ट्रेडिंग सीजन गिरावट नजर आई, बट गिरावट से डरना नहीं है, स्टॉक में एक बड़ा बुल मोमेंटम भी आने वाला है। इसके लेवल्स को अगर आपने समझ लिया, अंडरस्टैंड कर लिया, तो आप बिल्कुल इसमें काफ़ी हद तक अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हो। तो ITC को लेकर काफ़ी कुछ बातें होंगी, क्या ITC में हमें आने वाले टाइम में बोनस मिलने वाला है, तो उस चीज़ को भी हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। ITC लिमिटेड अगर हम देखें तो चार सौ अड़तीस रुपये के अराउंड शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। बारह रुपये चालीस पैसे के अराउंड अगर आप देखते हो तो शेयर में हमें गिरावट नज़र आती है। 2.75% के बेसिस पे ये शेयर में गिरावट नज़र आई है। साथ ही अगर बात कर लें पिछले पाँच दिन में इस स्टॉक में दस रुपये तक की गिरावट है, बट खास गिरावट हमें अठारह अक्टूबर से अब तक की नज़र आती है। ये शेयर उन्नीस रुपये पंद्रह पैसे तक गिर चुका है, जो काफ़ी बड़ी बात है। कंपनी की ओर से यहाँ पर क्वार्टर टू के रिजल्ट्स अनाउंस किए गए, जिसमें जो कंपनी का प्रॉफिट रहा है वो four thousand nine hundred and twenty seven crore का रहा है। और वही अगर देखें जो रेवेन्यू है वो सोलह हज़ार पाँच सौ पचास करोड़ का, एबिटा है छः हज़ार इकतालीस करोड़ का यहाँ पर हमें देखने को मिला। Revenue for, from cigarette businesses तो टेन पॉइंट थर्टीन परसेंट तक का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें रेवेन्यू देखने को मिल जाता है। सिगरेट बिजनेस की मैं बात कर रहा हूँ, जो काफ़ी बड़ी बात है, सात हज़ार छः सौ सत्तावन करोड़। और वही अगर, अ, प्रीवियस, अ, ईयर की अगर मैं बात कर लूँ तो छः हज़ार नौ सौ तिरपन करोड़ था। तो यहाँ पर ये एक चीज़ का जंप हमें देखने को मिलता है, तो एक अच्छी बात है। यहाँ पर रिजल्ट्स अगर देखें जो ITC के रिजल्ट्स रहे हैं वो यहाँ पर और यह अच्छे ही हम कह सकते हैं। तो क्या कंपनी की ओर से आने वाले टाइम में, अ, बोनस का भी अनाउंसमेंट हो सकता है, क्या कंपनी बोनस दे सकती है? तो प्राइस को देखकर हाँ लगता है कि कंपनी बोनस देती है। और इसके बोनस देने के पैटर्न को भी अगर आप समझने की कोशिश करो तो कंपनी ने बोनस दिया था सबसे पहले 2005 में और वही लास्ट बोनस इसका रहा है 2016। तो यहाँ पर तीन बार कंपनी बोनस दे चुकी है, one S two two, one S two one, one S two two का। तो क्या ITC अभी भी बोनस का अनाउंसमेंट कर सकती है? तो इसका आंसर है हाँ, यस कर सकती है, क्योंकि आप इसके पैटर्न को समझो। 2005 में बोनस दिया, फिर थोड़े, अ, चार से पाँच साल के बाद 2010 में बोनस दिया, फिर यहाँ पर पाँच से छः साल बाद इसने सीधा 2016 में बोनस दिया। तो अभी अगर देखें तो कंपनी ऑलरेडी, अ, कंपनी को पाँच से छः साल हो चुके हैं, कोई भी बोनस का अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। तो हाँ, हाईली चांसेस है कि कंपनी यहाँ पर 2023 में बोनस का भी अनाउंसमेंट कर दें, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है।
और यहाँ पर जो इसका प्राइस है वो BONUS देने लायक भी है, क्योंकि यहाँ पर जो ये शेयर है ओवर वैल्यूड लगने लग गया है। कई सारे जो इन्वेस्टर्स हैं उन्हें प्राइस ओवर वैल्यूड लगने लग गया है। तो हाँ, इस चीज़ को सोच के भी यहाँ पर सोच के देखोगे तो हाँ, हो सकता है कि हमें BONUS मिले। तो ब्रोकरेज फर्म्स जो है काफ़ी हद तक बुलिश भी इसमें नज़र आते हैं। आ, कई ब्रोकरेज फर्म्स हैं ऐसे, तो यहाँ पर वो बुलिश भी नज़र आ रहे हैं। कई बड़े फर्म्स की ओर से कई बड़े टारगेट्स भी इसमें दिए जा रहे हैं। अगेन 500 प्लस भी ये शेयर जा सकता है, ऐसी भी कई बड़ी बातें भी यहाँ पर कही गई हैं। और वही अगर देखें तो जो यहाँ पर इसका होटल बिजनेस है उसने भी अच्छा यहाँ पर प्रॉफिट कमा के दिया है। इन पॉइंट्स को भी यहाँ पर आप ध्यान में रख सकते हो। और यहाँ पर जो शेयर है वो किस तरीके से गिरा है, क्या लेवल है, अब उन्हें हम समझने की कोशिश करेंगे। तो ये लेवल्स हम पहले भी डिस्कस कई बार कर चुके हैं। इन पॉइंट्स के बारे में कई बार हमने डिस्कशन किया है। इन पॉइंट्स को अब हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर ITC की बात करें तो ऊपर के लेवल से एक प्रॉपर रिजेक्शन था पहले से ही। कई बार हमने ये चीज़ें देखी हैं कि ऊपर से हमें स्टॉक में कई बार रिजेक्शन देखने को मिल रहा है और एग्जैक्टली वो चीज़ आप यहाँ पर देख भी सकते हो। ऊपर का जो लेवल है एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट है। कई बार स्टॉक ने इस पॉइंट से रिजेक्शन लिया और इसी रिजेक्शन से काफ़ी बड़ा फॉल भी आया। यहाँ से एक बड़ी गिरावट आई। गिरावट के बाद स्टॉक सीधा डाउन साइड की ओर आया, सस्टेन करने की कोशिश की, अगेन डाउन साइड की ओर आया और अगेन एंड अगेन स्टॉक सीधे गिरता गया। तो जो 18 तारीख है, 18 तारीख से स्टॉक कंटिन्यू गिर रहा था और गिरावट इसने आगे भी कंटिन्यू ही रखी। यहाँ से गिरा, फिर अगेन यहाँ से गिरा, फिर अगेन यहाँ से गिरा। तो गिरावट यहाँ पर हमें नज़र आती है। और कल के दिन तो अगर देखें एक गैप डाउन भी हुआ और स्टॉक डाउन साइड की ओर आया। डाउन साइड की ओर आने के बाद शेयर ने यहाँ पर एक सपोर्ट यहाँ पे बताया है, एक सपोर्ट यहाँ पर लेने की इसने कोशिश की है। बट यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि जो ये रेंज है, जो डाउन साइड की ओर यहाँ पर ये रेंज है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का यहाँ पर काम करने वाली है। इस पॉइंट को अभी मैं बोल देता हूँ, ये रेंज एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर सकती है। बट अगर यही सपोर्ट ब्रेक हो गया, यही सपोर्ट अगर डाउन साइड की ओर ब्रेक हो गया तो शेयर में यहाँ पर आपको रेडी रहना है एक बड़े फॉल के लिए। बिल्कुल यहाँ पर अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो एक बड़ा फॉल यहाँ पर आ सकता है। तो वही चीज़ यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर एक बड़ा फॉल भी आ सकता है। और ये बड़ा फॉल अगर देखें तो यहाँ से स्टॉक में हम कह सकते हैं कि एक inverted falling flag type pattern भी बन रहा है।
ठीक है, एक inverted pole and flag type pattern भी बन रहा है। एक पोल क्रिएट हुआ, फिर यहाँ पर एक फ्लैग क्रिएट हुआ और डाउन साइड की ओर ये शेयर कंटिन्यू आ रहा है। और डाउन साइड की ओर अगर ये सपोर्ट ले लेता है तो स्टॉक में अगेन एक बड़ा बुलिश मोमेंटम भी हमें देखने को मिल सकता है। इस पॉइंट को भी आप नोट डाउन कर सकते हो क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम पर ऑलरेडी हम ये चीज़ें पॉइंट आउट कर चुके हैं। जैसे यहाँ पर आप देखो एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बना था, ब्रेकआउट के बाद शेयर ने बुलिश मोमेंटम बताया और जो अपसाइड का टारगेट था हमारा वो अपसाइड का टारगेट भी ये इजी तरीके से अचीव हो गया है। ठीक है, और वही अगर हम बात कर लें ये जो शेयर है हमें यहाँ पर भी एक अच्छा सपोर्ट लेता हुआ नज़र आया था इस पॉइंट से, बट यहाँ से भी अगर आप देखोगे एक प्रॉपर लेवल क्रिएट हुआ। इस लेवल को हम यहाँ पर क्लियरली कह सकते हैं कि inverted head and shoulder type pattern. इस head and shoulder type pattern का भी यहाँ पर ब्रेकडाउन आया। Head and shoulder type pattern आप यहाँ पर क्लियरली समझ गए होंगे, आपको समझ में आ गया होगा। एक शोल्डर्स क्रिएट हुए, एक हेड क्रिएट हुआ, ब्रेकडाउन आया, ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक सस्टेन किया और सीधा यहाँ से एक फॉल बता रहा है। तो एक head and shoulder type pattern भी यहाँ पर बना है शेयर में, तो ये चीज़ भी आपने देखी। और वही कुछ बड़े टाइम फ्रेम्स पर भी अगर हम देखें तो वो प्रॉपर प्राइस एक्शन वर्क करता है। जैसे यहाँ पर एक पॉल क्रिएट हुआ, एक फ्लैग क्रिएट हुआ, उसके बाद ब्रेकआउट के बाद शेयर ऊपर जा रहा है, तो ये पॉइंट भी अच्छे देखने को हमें मिल जाते हैं। तो बड़े टाइम फ्रेम पर अगर हम डिस्कस करें इस शेयर को तो आपको वन आवर के टाइम फ्रेम पर काफ़ी कुछ चीज़ें क्लियर हो जाएगी। एक घंटे के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखते हैं तो ये जो शेयर है यहाँ से हमें कई बार रिजेक्शन बताता हुआ नज़र आया है। डाउन साइड की ओर से कई बार इस स्टॉक ने हमें सपोर्ट भी यहाँ पर लिए हैं और अगेन एंड अगेन इसी रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट के बाद शेयर अगेन यहाँ पर सपोर्ट लेने आया है। तो जिस तरीके से यहाँ पर पहले इसने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेके शेयर ऊपर गया, फिर शेयर ऊपर गया, फिर अगेन ऊपर गया और अगेन यहाँ से हो सकता है ऊपर की ओर जाए। बट एक बड़े टाइम फ्रेम पर अगर मैं आपको बताऊँ तो आपको ITC में डर लगने लगेगा। तो ऐसी क्या चीज़ है, तो यहाँ पर आप देखो डे वन के टाइम फ्रेम पर तो एक proper rising wedge type channel ITC में बनता है। ठीक है, एक proper rising wedge type channel ITC में यहाँ पर क्रिएट हुआ है। काफ़ी टाइम से इस प्रॉपर चैनल को ये फॉलो कर रहा है। ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक सीधा फॉल बताता हुआ नजर आया, बट यहाँ पर थोड़ा हो गया साइडवेज, एक रेंज इसने क्रिएट की। तो अगर ये जो शेयर है ITC जो है इस रेंज को ही अगर ब्रेक करता है, इस रेंज को ही अगर ये ब्रेक करता है डाउन साइड की ओर, तो सोच सकते हो कितना बड़ा फॉल ITC में आ सकता है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। बट अगर ब्रेकआउट अपसाइड की ओर का मिलता है तो हो बिल्कुल एक अच्छी बढ़त भी देखने को मिलेगी। तो ये पॉइंट भी आपको यहाँ पर नोट डाउन करके रखना है ITC लिमिटेड में। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.